आयोध्या में विवादत जमीन के फैसले के बाद राम मंद्र निर्मान का काम तेजी से चल रहा है साथ ही आयोध्या में बनाई जाने वाली मजज़त का डिजाइन भी जारी किया गया है इसी बीच आयोध्या से जोड़ कर एक तस्वीर शोशल मीडिया पर वाइरल है जिसमें पुरानी इमारतों के बीच एक मंद्र दिख रहा है दावा किया जा रहा है कि आयोध्या में सड़क चोड़ी करण के दौरान ये खूबसूरत मंद्र मिला जिसको वहां के स्थानी लोगों ने घर बना कर ढग दिया था सूत्रों का कहना है कि आने वाले दिनों में कई और मंद्र को खोला जाएगा अच्छी ख़बर ये है कि मंद्र की मरमा शुरू हो गई है इंडिया टोड़े अंटी फेक निउस वारूम नजाच में पाया कि ये दावा ध्रामक है तस्वीर को रिवर सर्च करने पर हमें कई मीडिया रिपोर्स मिली जिसमें इसी तरह की तस्वीरे मौजूद थी रिपोर्स में दी गई जानकारी के अनूसार ये मंदिर काशी विश्वनात कॉरिडोर पर योजना का हिस्सा है जिसके तहट इसे मरम्मत करके फिर से बहाल किया जा रहा है खुजने पर पता चला कि इस मंदिर का नाम चंद्रगुप्त महादेव मंदिर है हमारी बात काशी विश्वनात मंदिर ट्रस्ट के सीई-ओ सुनील वरमा से भी हुई उन्होंने भी इस बात की पुष्टी की कि वायरल तस्वीर में दिख रहा मंदिर चंद्रगुप्त महादेव मंदिर है जो काशी विश्वनात कॉरिडोर पर योजना का हिस्सा है यहाँ पर इस बात की पुष्टी हो जाती है कि तस्वीर आयोध्या की नहीं वरानसी की है